है लो फ्रेंड्स कैसे आप लोग उमीद करता आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो सबसे पहले हम आपको बता दूँ कि न्यू सूपरकार का इवेंट आने वाला था लेकिन अब भी नहीं आया है सायद कल आया या फिर हो सके उसके नेक्स डे आये कुछ भी कनफर्म नहीं है लेकिन आयेगा जरूर ठीक है हमने कई सारी वीडियो बना के रखी आप जाके देख सकते हैं तो आज की इस वीडियो हम देखने वाले हैं नया वीडियो का मिसन आ चुका यानि वीक फोर जिनके पास इजी मिसन लाइसंस काड होगा उनका वीक फोर का जो मिसन अनलॉक हो गया होगा जिनका नहीं है उनका वीक थिरी आज अनलॉक हुआ होगा तो वीक थिरी का मैं कैसे करने है ठीक है तो हमाते week 4 में तो अगर हम बात करें पहले mission की जो है 100 rp point का pickup compensator in 5 match in classic mode तो जो compensator होता है उसे pickup करना है 5 match में पहला mission complete हो जाएगा elite pass वालों के लिए है और second भी elite pass वालों के लिए है finish one enemy with 60 second of landing in classic mode जैसे आप land करते हैं उसके 60 second में आपको एक बंदे को मारना है तो यह चीज hot drop पे possible है या तो फिर आप कहीं पर land करते हैं वहाँ पर बहुत दिखेगा तो यानि land करने के 60 second में ही आपको बंदे को finish करना है यह mission complete हो जाएगा अब यहाँ पर इस card के करना है यानि आपको time बिताना है ठीक है 100 minute 100 minute 100 minute आपको six time 100 minute 100 minute 100 minute expend करना है और आपको 360 rp point यहां से मिल जाएंगे अभी तो week 3 चल रहा है week 3 में भी सेम यही चीज है week 4 में सेम यही चीज है अब अगला mission 150 rp point का फ्रेंड बुष्ट है इसमें आपको 10 बंदों को smg gun से एरेंगल मोड में मारना है ठीक है smg gun से तो आप अपने light pass वालों बंदों के साथ केलना और यह mission easily complete हो जाएगा बस आपको smg gun से मारना है करेगा तो यह complete हो जाएगा eliminate player with pen to time यानि आपको classic mode लगाना है pen से मारना है दो बंदों को यह mission complete हो जाएगा आपको रुचाया आपका friend करें हो जाएगा ठीक है अब यहाँ पर अगला mission 60 rp point का complete 8 match in any mode आपको 8 match किसी भी mode में खेलना है ठीक है आप TDM या तो कोई सा भी mode लगा सकते है यह mission complete हो जाएगा अगला mission है 60 rp point के लिए finish more than 14 player in single match in arena तो आपको arena में 14 player से उपर वाना है तो इसमें आपको देखो कौन सा आप लगाएंगे मैं दिखा देता हूँ हम आते हैं अनराइंग में आते हैं एरिना में आते हैं आप 8 by 8 जो 8 by 8 centorny map है आप इसे लगा ले न ठीक है इसे लगा के आपके लेंगे न तो इसमें आपके 14 kill आराम से हो जाएंगे तो आप यह mission easily complete कर सकते हैं अब अगला mission है 60 rp point के लिए आपको week 4 में 3 दिन login करना है 3 day login करना है यह mission complete हो जाएगा अब अगला mission है 30 rp point के लिए फ्रीस वन एनमी विद पिस्टल इन एनी मोड आपको एरिना लगाना वहाँ पिस्टल से एक बंदे को मार देंगे mission complete हो जाएगा और अगला mission है 30 rp point के लिए gift और gift back BP to 3 different friends तो आपको अपने friend को BP gift करना है आपको यहाँ पर जाना है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा friend है तो BP send करने का option आ रहा है तो simply आपको profile पर click करना यहाँ से BP send कर देना ठीक है तीन बंदों को जैसे आप send करेंगे जो आपका mission complete हो जाएगा आप देख सकते हैं complete हो गया ठीक है तो काफी आसान सा mission है अब जो आखरी mission उसे देख लेते हैं destroy two vehicle tire in classic mode तो आपको दो tire को फोड़ना है ठीक है यह भी mission complete हो जाएगा दोस्तों आपको बता दूँ कि सारे के सारे mission इतने आसान है इतने आसान है कि मैं आपको क्या ही बोलूँ so आप easily सारे के सारे mission कर सकते हैं और हाँ अगर आपने week three का वीडियो नहीं देखा तो जाके देख लेना बिलते रेक्स वीडियो में बाई